Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
मैं हूं rajupatelranjanpatel और आप देख रहे हैं Pharma Expert channel. Friends, आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Granulation के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फ्रेंड्स Granulation में साइजिंग और शिफ्टिंग करने के लिए हम sieve का यूज करते हैं और स्क्रीन का यूज करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम पूरे डिटेल्स में बताएंगे sieve और स्क्रीन के बारे में। तो अगर अभी तक हमने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का अपडेट्स आपको फ्रेंड मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं what is sieve. Sieve number क्या होता है। सबसे पहले फ्रेंड्स की sieve number क्या होता है। A sieve number may be defined as a number of opening और a hole per linear inch is known as sieve number. यानी कहने का मतलब यह है फ्रेंड्स कि जब हमारा एक इंच में जितने नंबर ऑफ होल्स होंगे, जितने नंबर ऑफ होल्स होंगे उसको हम बोलेंगे sieve number. सपोज कीजिए कि एक, एक इंच में अगर नंबर ऑफ होल्स 10 है तो इसको बोलेंगे फ्रेंड्स 10 mesh, यानी जो हमारा sieve number होगा वो 10 होगा। ठीक है friends. Instrument use to determine the sieve integrity is technometer. Friends, जब हम शिफ्ट, शिफ्टर में sieve का यूज करते हैं शिफ्टिंग के लिए, तो कभी कभार क्या होता है कि वो sieve जो है वो ब्रेक कर जाता है, टूट जाता है। तो उसको चेक करने के लिए फ्रेंड्स जो हमारा इक्विपमेंट का यूज करते हैं उसको हम बोलते हैं टेक्नोमीटर। टेक्नोमीटर के हेल्प से हम फ्रेंड्स इंटीग्रिटी टेस्टिंग करते हैं sieve का। A sieve consist of a pan with bottom of wire cloth with a square opening. यानी फ्रेंड्स कहने का मतलब यह है कि जो हमारा sieve होता है वो आप कभी ध्यान से देखेंगे तो जो sieve होता है वो फ्रेंड्स ऐसे सर्कुलर में एक दूसरे को ये एक 90 डिग्री पे क्रॉस करता है, यानी जो इसका पोर की ओपनिंग होती है वो स्क्वायर में होती है। In the United State two standard of sieve are used. यानी फ्रेंड्स यूएस के अकॉर्डिंग जो हम लोग sieve यूज करते हैं वो मेनली दो तरह का होता है, एक यूएस स्टैंडर्ड होता है और दूसरा टाइलर स्टैंडर्ड। तो फ्रेंड्स जो इंडिया में इंडियन Pharmaceutical industry में जो हम sieve का यूज करते हैं वो हमारा Taylor. In the Taylor standard scale the ratio of the width of opening in successive sieve is root two. The Taylor standard scale is based on the size of opening in a wire cloth having 200 opening per linear inch, it means 200 mesh. यानी फ्रेंड्स कहने का मतलब यह है कि जो हम लोग इंडियन फार्मास्यूटिकल है, जैसा कि हमने बताया कि अगर एक, एक इंच में जितनी ओपनिंग होगी उतना नंबर ऑफ sieve बोलेंगे। तो अगर हमारा एक, एक इंच में अगर 200 ओपनिंग है, इसका मतलब कि हमारा 200 mesh का हुआ। चलिए आगे देखते हैं।
In US standard it is based on opening of 1 mm that is 18। Suppose अगर 1 एम एम यानी इतने स्क्वायर में जितने, जितने नंबर ऑफ होल्स होंगे, जितने नंबर ऑफ होल्स होंगे उतना उसको mesh नंबर बोलेंगे। अगर इस, अगर वन से वन एम एम में स्क्वायर में अगर मान लीजिए 18 होल्स होते हैं तो उसको हम 18 mesh बोलेंगे। अगर 200 होल्स होंगे तो उसको हम बोलेंगे 200 mesh. तो ये हमारा फ्रेंड्स यूएस स्टैंडर्ड और टेलर स्टैंडर्ड में डिफरेंस है। टेलर स्टैंडर्ड में क्या होता है कि 1 इंच में कितने नंबर ऑफ होल्स हैं और यूएस स्टैंडर्ड में 1 एम एम स्क्वायर में कितने नंबर ऑफ होल्स हैं उसको हम, अ, US standard. Type of motion influence the sieving, यानी फ्रेंड्स जो हमारा शिफ्टर मशीन होता है उसमें शिफ्टिंग करने का, यानी जो फ्रेंड्स हमारा शिफ्टर होता है उसका मैकेनिज्म क्या होता है शिफ्टिंग करने का। तो vibrational motion is most efficient followed successively by a side tap motion, यानी फ्रेंड्स उसमें तो वाइब्रेशनल मोशन तो होनी चाहिए, लेकिन किस तरीके का वाइब्रेशनल मोशन होना चाहिए। पहला है फ्रेंड्स कि साइड टैप मोशन, सेकंड है bottom tap motion and third है rotary motion with tap and rotary motion. यानी फ्रेंड्स ये तीन तरह का जो हमारा मोशन होता है इसके प्रिंसिपल इस मैकेनिज्म के ऊपर हमारा जो फ्रेंड्स है वाइब्रो शिफ्टर काम करता है। Time is an important factor in sieving. The load और a thickness of powder per unit area of sieve influence the time of sieving. यानी फ्रेंड्स कहने का मतलब यह है कि सपोज अगर हमारा ये फ्रेंड्स शिफ्टर है, शिफ्टर के ऊपर ये हम कोई मटेरियल की शिफ्टिंग करते हैं तो ये मटेरियल पर यूनिट एरिया में कितना इसके ऊपर पाउडर का लोडिंग की गई है उसके ऊपर फ्रेंड्स हमारा शिफ्टिंग का time required to sieve a given material is रफली proportional to the load placed on the size.
टाइम डिपेंड करता है।
यानी कहने का मतलब फ्रेंड्स ये है कि जितना हम ज़्यादा जितना ज़्यादा उसके ऊपर लोड हम लोड करेंगे उतना ही ज़्यादा टाइम लगेगा। चलिए आगे देखते हैं। In size analysis by mean of a sieve the type of motion, time of sieving and load should be standardise. Friends ये हमारा कुछ डाटा है जो कि ये mesh नंबर है, जैसे 12, 14, 16, 20 ये हमारा mesh नंबर है। उसके अकॉर्डिंग फ्रेंड्स यूएस स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग जो माइक्रोन में उसका पोर साइज होगा वो कितना होगा और टेलर स्टैंडर्ड में कितना होगा, ये, ये डाटा है। जैसे 12 mesh में अगर यूएस स्टैंडर्ड की बात करते हैं तो 1680 माइक्रोन का उसका पोर साइज होगा और टेलर स्टैंडर्ड में तेरह सौ संतानवे का। अगर 14 mesh की बात करते हैं तो 1410 यूएस स्टैंडर्ड में और 1168 आपका टेलर स्टैंडर्ड में। इस तरह से फ्रेंड्स ये पूरे डाटा है। Next friends commonly used US standard sieve number and opening, यानी यूएस स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स ये हमने माइक्रोन में बताया ऊपर जो डाटा दिया था, और ये डाटा है। नेक्स्ट फ्रेंड्स की sieve integrity test, यानी फ्रेंड्स जो sieve की इंटीग्रिटी की टेस्टिंग करते हैं वो मेनली दो तरह से करते हैं, एक विजुअल Inspection, दूसरा टेक्नोमीटर। फ्रेंड्स जो विजुअल Inspection होता है ये कंपनी टू कंपनी डिपेंड करता है कि किस कंपनी में कैसे करते हैं। लगभग फ्रेंड्स 70% कंपनी में विजुअल Inspection करते हैं, कुछ कंपनियों में टेक्नोमीटर का यूज करते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स की difference between sieve and mesh. Friends आपने देखा होगा कि sieve NUMBER और mesh नंबर ये दो तरीके से बोला जाता है कि 200 mesh और 200 sieve NUMBER। तो ये फ्रेंड्स क्या होता है, मेन डिफरेंस जो होता है कि फ्रेंड्स जो sieve होता है उसके वायर्स जो होते हैं वो एक दूसरे को 90 डिग्री पे क्रॉस करते हैं, 90 डिग्री पे क्रॉस करते हैं। अगर इस तरह की क्रॉसिंग वायर की होती है जो कि आपको अधिकांशतः ये sieve सिफ्टर में जो sieve लगते हैं उसमें आपको देखने को मिलेगा, उसको हम बोलते हैं sieve NUMBER। अगर जिसमें फ्रेंड्स हमारा एक दूसरे को इस तरीके से क्रॉस करता है, यानी 120 60 डिग्री, ये 60 डिग्री हो गया, ये 120 डिग्री हो गया, अगर इस तरीके से दो वायर आपस में क्रॉस करते हैं तो उसको हम बोलते हैं mesh. यानी फ्रेंड्स आप एफबीडी के अगर आप बॉल में जो mesh लगते हैं उसकी अगर बात करते हैं, अगर उसको आप देखते हैं ध्यान से तो आप देखिएगा कि इस तरीके का फ्रेंड्स इसमें बाइंडिंग होती है। Sieve on mesh is made up of SS wire and that SS is called SS 316। Friends जिस वायर से हमारा sieve बना होता है वो हमारा SS 316 मटेरियल से बना होता है। What is the difference between sieve and screen use in multi mill CAD mill. Friends जो sieve होता है वो सिफ्टर में यूज होता है और जो स्क्रीन है ये दो तरह का स्क्रीन होता है, एक सर्कुलर स्क्रीन होता है जो कि मल्टी मिल में यूज होता है और एक फ्रेंड्स सेमी सर्कुलर होता है जो कि कैडमिल में यूज होता है। तो फ्रेंड्स इन तीनों में मेन डिफरेंस ये है कि एक तो फ्रेंड्स साइज की वजह से ऐसा डिफरेंस हो गया, सेकेंड हो गया कि जो हमारा वायर, इसमें फ्रेंड्स वायर होते हैं और वायर एक दूसरे को क्रॉस करते हैं तो जो ये फ्रेंड्स होल बनता है ये स्क्वायर में बनता है, लेकिन जो मल्टी मिल और कैडमिल में जो फ्रेंड्स होल होते हैं ये सर्कुलर होल होता है। How can you determine the size of screen, यानी फ्रेंड्स हम तो जैसे हमने अभी आपको इसके पहले बताया कि हम जो sieve NUMBER या mesh नंबर जो है, sieve NUMBER या जो mesh नंबर है उसकी आइडेंटिटी उसको हम ऐसे पता करते हैं कि 1 इंच में कितने नंबर ऑफ होल्स हैं, तो वैसे पता चल जाएगा कि ये हमारा जो sieve है वो कितने नंबर का है। लेकिन स्क्रीन में हम कैसे पता करेंगे कि जो हम स्क्रीन यूज करते हैं या 1 एम एम का है या 2 एम एम का है या 3 एम एम का है। तो फ्रेंड्स उसका एक मेथड है गो नो गो मेथड, यानी फ्रेंड्स इस तरीके का एक इंस्ट्रूमेंट होता है जैसे उसमें इस तरह से नंबरिंग होती है 0.5, 1.0, 1.5। तो फ्रेंड्स अगर, अगर हम उससे स्क्रीन के अंदर, होल के अंदर इसको हम डालते हैं, अगर 0.5 अंदर चला जाता है और 1.5 नहीं जाता है, इट मीन्स देन दैट कि जो होल्स है वो 0.5 का है, मतलब जो स्क्रीन है वो हमारा 0.5 का है। वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो please like share and subscribe. Thank you friend.